में इसके से पठाके किसे चलाएगे हैं तुमने हम खाना कना रहें किछिन में जाने किसे दो दफ़े इसके बड़े बड़े पठाके मेरे कुस्कित रजी रहे आते हैं का बन रहा है रावड बना रहे हो कितनी लेथन फैला रखी है यह देखो रावड बन रहा है कर्शित का देखने में तो यह सुन्दर लग रहा है भी से अच्छा यह इस तरह से अरे वार मतलब यह वाला रावड बहुत सुन्दर बनने वाला है इसके पैर भी खड़े और उसके खड़े नहीं और रखने पूजा कर रहा है जो लगी रावड बनाने में मुच्छे कट रही है तुम्हार मुच्छे कट रही ही देखा अरे वह वाली नीचे की बियर्ड बनाते हैं बियर्ड कैसी लेथन फैला रखी है उस दिन बड़ी मुश्किल से सुबह समेटी थी गुड इवनिंग रादे रादे जैम आता दी और आज है अस्टगनी का दिन और आज मैंने सीधे अपना कैमरा ओन किया है और आज ही मैं ब्लॉक सूट कर रही हूं इतने इन से मैंने कुछ भी नहीं किया हुआ था लेथन देखिए यहां पर रावट बन रहा है एक रावट बन चुका है दूसरा रावट बन रहा है और एक रावड बगर में दीदी के घंबे भी बन चुका है आकर्शित को रावड बहुत ज़्यादा पसंद रहा है एक रावड इसने जिसनी नौराद का पहला दिन ता उसनी बना लिया था और एक रावड आज बना है बनाने में लगी दे तो दो नो जब से नौराद स्टार्ट वी है मैंने तब से आज मैंने अपना कैमरा ओन किया हुआ है परवा वाले दिन मैंने आप लोगों के साथ में ब्लॉक सूट किया था शेयर किया था और उसके बाद में मैंने माता की चोकी कराई हुई थी तो उस दिन मैंने आप लोगों के पूजा करते करते ग्यारा बज़ जा रहा था ग्यारा बज़े किचिन में आ रही थी और किचिन में आने के बाद में पहले अपने लिए चाय बनाती थी और इन लोगों के लिए नाश्ता बनाती थी उसके बाद में चाय पीके फिर किचिन में लग जाती थी काम करने के लिए खाना इन लोग का बनाने के लिए फिर किछिन साफ को रो फिर अपने लिए बनाओ ऐसे करके ना बहुत जादा टाइम हो रहा था टाइम ही नहीं मिल रहा था बिल्कुल भी तो मैंने सुचा चलो बजन है स्टॉक में तो बजन शेयर करती रहूंगी आप लोगों के साथ ने बोछ जन भी बहुत जबरजस्ट है ते बहुत जादा ला जवाब थे पूरा किछीन मैंने से उच्छे से सेट कर लिया था अभी किछीन प्रूरा मैंने अपनी किछीन के लिए इस जगह पर लगाने के लिए एक रैक загना की बहूत ही अच्छी लगी थी और मेरा काफी ट जो है ना बिल्कुल जादा एकडम खाली रहेगा तो देखिए कब तक डिलीवर होता है क्योंकि आज कल ये सारे तेवारों वाले सीजन चल लाए ना तो सेल भी बढ़िया चल लई है डिसकाउंट भी बढ़िया चल लाए जिस वज़े से डिलीवरी थोड़ी लेट हो रही है तो अभी इवनिंग का टाइम हो गया है साड़े चार हो गया है तो मैं पहले इन लोग के लिए बना लूँगी चाय इन लोग के लिए क्या अपने लिए भी चाय बनाऊंगी तो अभी मैं बनाऊंगी सब के लिए चाय अपने लिए भी बनाऊंगी तो मैं क्या करती हूं द कुछ इस तरह से पढ़ते हैं मुझे लग रहा है सबसे ज़्यादा मतलब यह विरत ऐसा रहता है नौरात का इन में बहुत ज़्यादा परेज भी रहता है और बाकी के तो चलो एक टाम किसी में खाना भी खा लिया जाता है तो मतलब सब अपने मानने के ऊपर रहता है और मैं हमेशा इसी मौहल में रही हूँ न तो मेरी इनी सब चीचों की आदत भी पड़ी हुई है इसी तरीके से काम करनी की तो यहाँ पर मैंने घी भी बनाया हुआ था तो घी जो है न इसको मुझे बॉक्स में ट्रांसफर करना है क्या बोलते हैं मैं तो डोलची उसमें मैं ट्र सबसे पहले आप लोगों को पता है मेरी बदर इल्लो आई हुई है न तो उनके लिए भी चाय बनाई है तो सबसे पहले उनकी चाय निकालूंगी बिना चीनी की क्योंकि उनको चीनी वाली चाय नहीं देनी है उसके बाद में हम अपनी सब की चाय में चीनी एड़ करके लोगों की कप में निकाली है अपनी में किलास में निकालूँगी और साथ ही साथ टायम भी शाम का है तो ज्यादा होता चला जा रहा है दीरे दीरे भोलने में अज थोड़ा सा मिस्टेग हो रहा है क्योंकि कही दिन के बाद में मैं वेसोवर गएरा इस तरह से दे रही हूं और अभी सब लोग चाय वेगरा पी चुके हैं तो बस मैं आ गई हूं बाहर बालकनी में और आकरशित बाहर पटाके वेगरा चुटा रहे हैं दरसल आकरशित ने दो रावड बनाए हुए हैं और ये छोटे से ही जब ये छोटा सा था जब इसको थोड़ी सी समझ आई पहले आकरशित को रावड से एक विसेश प्रेम हैं मतलब आप जो भी समझ लीजिए तो ये अब दशैरा जब तक नौरात चलते हैं तो इनको डेली देखने जाना हैं जहां पर रावड बनाए जाते हैं तो इनको वहाँ पर देखने भी जाना हैं और वहाँ से ये खरीद के भी लाए हैं और दो इन्होंने घर पे भी बनाए हैं तो ये पटाके वगएरा भार चुटा रहते तो फिर मैं बारी बैट गई थी ताकि इनके नजर रखे रहूं और साथी वहीं बैट कर मैंने लौकी भी कट कर ली थी क्योंकि साम में मैं मैं बनाऊंगी अपनी फलारी में कि सबची और जीरा एट करूंगी और एक हरीमिर्च उसमे और बाकी सेंदा नमक मसाले गहरा भृत की सबची में तो एट करना नहीं रहता है ढमाटर कट रहता है तРЕमाटर हमें चिल के उतार के ही सबची इण सब्लाइब बनाऊं तो जरूर लुकर मुझत चिलके टमाटर के बिल्कूल भी नहीं पसंद है और पसंद वाली बात अलग हो जाती टमाटर के चिलके जो होते हैं बहुत ज़्यादा नुक्षान करते हैं तो यहाँ पर मैं घी में ही सब्ची छोक लूँगी लोकी की और बहुत ज़्यादा सौट लोकी रहती है तो काफी जल्दी सब्ची बन जाती है और अच्छी लगती है तो सिंपल सी लोकी की सब्ची है और बनाओंगी कुटू की आटे की पूरी मुझे सिंपल सी लोकी की पूरी लोकी और बनाओंगी और आज मैं आप लोगों को आकरशित की बनाओंगी रावर भी दिखाऊंगी बहुत अच्छे रावर बनाया है मेरी बेट तो यहां पर मैंने सब्ची बनने रगती है और इसके बाद बनाओंगी अपने पूरी और क्या बदमासी करके आयो जरह बता दो इनकी दादी बात कर रही भी फोन पे कहीं पे हैं और यह पीछे से गए पटा का चुटा के आगए और दर हैं इतना बतेश फटा था सुत्ली बंग देख लीजे कितना सरार्ती है यह कितना परिशान करता है पूछ रहे हैं जो पूछ रहे हैं जो कहां भार बैठी है देख आपगांग अ कोचना है गया किया इसली अब बता तुम आने जाओ बता आप में इर्यंria से पटा कर थे चलाए रही दुमने कहां नहां कर वह आठना कर दो दो है इसले को है पैसम जोटे कि ने तो है इसले को सुटत कर दिया क्ट सुले 산 डरी वहती बहुत सुरारती लड़का हो गया बहुत ज्यादा और अभी नहीं हालत देखिए यह रावर बना हां आकर्शित का रावर दिखा दें सबको हैं आकर्शित का रावर रावर दिखाते हैं आप लोगों को यह रहा आकर्शित का रावर देखिए आकर्शित ने बनाया है कैसा लग रहा है कॉमेंट करके जरूर बताईएगा मेरे आकर्शित का रावर चुपा खड़ा है चलिए मैं अपने लिए पूरी वगरा बनालू कुटू के आते कि क्योंकि दिन बर तो ऐसे ही हो जाता है चाय म पाली गूंक लगाती है सब जीवन में रची मैंने और फटाफट से पूरिया निकाल देती हूं यह मलाई की खरुचन है जो मैंने घी बनाया हुआ था ना उसकी और रावर देख लीजिए दोनों रावर हैं आकर्शित और आकर्शित की दाधी ने दोनों ने मिलके बनाए हुए हैं बरावर से मेनत की हुई है रावर बहुत अच्छे बनाएं मेरे बेटे ने और अभी एक रावर यह मार्केट से खरीद के लेके आएंगे आकर्शित तो देखिए मतलब यह हो गए कुमकरण मेगनाद और यह रावर खरीद के लेके आएंगे बहुत ज़्यादा रहता है यह सब चीजे करने के लिए पूरा दिन लगा रहता है रावण बनाने के लिए आप लोगों को कैसा है लिए कॉमेंट करके जरूर बताईएगा आकरशित के बनाई हुए रावण और अभी बस मैं आ गई हूं किचिन में क्योंकि टाइम हो गया है तो बना लूँ तरह से खुटू के आटे की पूडी बना ले हुए और नौरात के ब्रत हो या कोई से भी ब्रत हो मैं कोई जैसे काफी लोग हो थे मुवखली का तेल तिल का तेल वेगरा यूज़ कर लेते खाने पर बट मैंने अभी तक इतनी बड़ी हो गई मैं आज तक मैंने कभी भी अ अपना फलारी जो भी मैंने बनाया है उसे खाऊंगी तो बस पटा फट से मैं पूरी बना लेती हूं सारी पूरियां मैं बना लूँगी और आकर्शित की आवाज आ रही होगी कह रहे हैं मैं रावर का देहन करने जा रहा हूं यह रही सिंपल सी लौकी की सबची लौकी की सबची और परोई की सबची ना बिल्कुल सिंपल ही अच्छी लगती चाहें आप ब्रत में बनाईए या फिर डेली के खाने में बनाईए और सिंपल ही अच्छी लगती है तो यहाँ पर मैं अपनी प्लेट भी लगा लूँगी कुटू के आटे की पूरी है और लोकी की सबची है और साथ ही साथ अपने आज के व्लोग को यहीं पर एंड करूँगी आप लोगों को आज के व्लोग किसी वीडियर ने पसंद आया हो अपने चलिगां लोगों के लोगों को समक्यों कि आटे के व्लोग के वीडियर चुर वाल के वीडियर वीडियर ने वीडियर शाथ ही यहीं पर एंगी